Hello learners, welcome to channel. तो इस वीडियो में हम टॉपिक डिस्कस करेंगे हार्मोनी विद द बॉडी, यानी कि अंडरस्टैंडिंग संयम एंड स्वास्थ्य। संयम मीन सेल्फ रेगुलेशन एंड स्वास्थ्य मीन Health. तो क्या होता है संयम, क्या होता है स्वास्थ्य, तो कैसे जो है बॉडी हार्मोनी में रह सकती है, तो चलिए डिस्कस करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि जो human बॉडी है, जो human बीइंग है, वो को एग्जिस्ट करता है सेल्फ यानी आई और बॉडी के साथ, जिसमें कि सेल्फ क्या है वो कॉन्शियस होता है, वहीं पे बॉडी क्या होता है वो मटेरियलिस्टिक चीज़ होती है। सेल्फ यानी कि I is the conscious whereas body is the material और फिजिकल थिंग्स, ठीक है। Body is the instrument of self, यानी आई, आई जो है वो बॉडी को एज अ इंस्ट्रूमेंट यूज़ करता है। आई को कोई भी काम करना होगा वो बॉडी का यूज़ करेगा। आई को कुछ एंजॉय करना होगा तो बॉडी का यूज़ करेगा। अब सपोज करिए कि आपको मूवी देखकर एंजॉय करना है तो अब बॉडी का यूज़ करेंगे। बॉडी यानी कि आई, आप जो आपकी आंखें हैं उसका आप यूज़ करके जो है मूवीज़ को देखते हो। मूवीज़ को देख के जो फिर आपको अच्छी फीलिंग्स आती है वो फीलिंग्स कौन एंजॉय करता है, आई यूज़ कर, आई एंजॉय करता है। तो आई क्या है, I use body to see something, to do something और टू एंजॉय समथिंग। तो आई जो है बॉडी का यूज़ करके ही वो कोई चीज़ देखता है, कोई चीज़ करता है, फिर कोई भी चीज़ एंजॉय करता है। तो अब अगर ये सारी चीज़ें बॉडी का यूज़ करके आई ये सारी चीज़ें कर रहा है तो बॉडी का केयर करना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, बॉडी का ध्यान रखना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, बट ऑब्वियसली बात है किसकी, आई की होगी। So it is the responsibility of self यानी I to nurture, to protect and right utilisation of the body, यानी कि बॉडी को नर्चर करना, उसको सही तरीके से खाना पिलाना, पानी पिलाना, सही टाइम पे उसको सारी चीज़ें देना जो उसको बॉडी को हेल्दी रखे, उसको प्रोटेक्ट करना चीज़ों से, और उसका right Utilisation करना किसका, बॉडी का, किसके द्वारा, आई द्वारा। वही चीज़ क्या कहलाती है, किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, आई की। और यही रिस्पॉन्सिबिलिटी की जो फीलिंग होती है आई के अंदर की बॉडी को, उसको नर्चर करना, उसको प्रोटेक्ट करना, उसको राइट यूटिलाइज करना है, इस फीलिंग को क्या कहते हैं, सेल्फ रेगुलेशन या फिर संयम। संयम, अपने आप में संयम बरतना, यानी कि नहीं मैं ये गलत काम नहीं करूँगा, क्योंकि उसे इससे बॉडी को नुकसान पहुँच सकता है। अब सपोज करें कि आप जो है, आपको कोई रेस जीतनी है और आप कंटिन्यूअस भूखे प्यासे आप लगातार काम किए जा रहे हो, फिर दौड़ते चले जा रहे हो, तो इससे नुकसान किसको पहुंच रहा है, आपकी बॉडी को। तो आपको संयम बरतना है, सेल्फ रेगुलेट होना है। अब दिन भर रात भर आप जो जगे जा रहे हो, रात क्या होती है नेचुरली अगर आप देखें तो रात जो है सोने के लिए होता है। आपको sleeping, proper sleeping six to eight hours की चाहिए, लेकिन आप जो है पढ़ाई के चक्कर में फिर किसी और के चक्कर में आप जो पूरी रात जगे पड़े हैं, तो इससे प्रॉब्लम किसको होगी, बॉडी को होगी। बॉडी आपकी जो प्रॉब्लम होगी, यानी कि आप बॉडी का right Utilisation नहीं कर रहे हो, बॉडी को प्रोटेक्ट नहीं कर रहे हो, बॉडी को नर्चर नहीं कर रहे हो, आप भूखे प्यासे पड़े हो, लगातार पड़े जा रहे हो बिना कुछ खाए पिए, तो इससे बॉडी आपकी जो है, आप बॉडी को नर्चर नहीं करो, उसको प्रोटेक्ट नहीं करो, तो इससे क्या होगा कि आपकी परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं लैक हो जाएगी, पीछे रह जाएगी। तो बॉडी का नर्चर, बॉडी को प्रोटेक्ट करना, बॉडी का right Utilisation करना, इसकी जो फीलिंग होती है और इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है किसकी होती है, सेल्फ की। और इसी को क्या कहते हैं, संयम यानी सेल्फ रेगुलेशन। जब ये फीलिंग होती है कि हाँ मुझे अपनी बॉडी को नर्चर करना है, अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट करना है, अपनी बॉडी को राइट यूटिलाइज करना है, तो हम डिफाइन, डिफाइन करेंगे संयम को या फिर सेल्फ रेगुलेशन को, तो कैसे डिफाइन करेंगे, the feeling of responsibility in the self, यानी कि the feeling of responsibility in the self for nurturing, protection and right utilisation of the body is known as संयम, सेल्फ रेगुलेशन। अगर आपसे पूछा जाए कि सेल्फ रेगुलेशन क्या है, फीलिंग ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी की जो फीलिंग होती है कि मुझे अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट करना है, नर्चर करना है, right Utilisation करना है, इस रिस्पॉन्सिबिलिटी जो फीलिंग होती है सेल्फ के अंदर, उसी को क्या कहते हैं, संयम कहते हैं, सेल्फ रेगुलेशन कहते हैं। अगर बॉडी आई के अंदर, सेल्फ के अंदर संयम है, सेल्फ रेगुलेशन है, तो जो उस पर्सन की बॉडी है, उस ह्यूमन बीइंग की जो बॉडी है वो क्या होगी, फिट होगी। And every body parts will perform its expected function, यानी कि बॉडी के जो भी फंक्शंस होते हैं वो बॉडी पार्ट अपना फंक्शन परफॉर्म करेंगे सही तरीके से बिना किसी प्रॉब्लम के। और ये कब होगा, जब सेल्फ के अंदर, आई के अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी और सेल्फ जो है अपनी बॉडी का नर्चर कर रहा होगा, प्रोटेक्ट कर रहा होगा, उसको राइट यूटिलाइजेशन कर रहा होगा, तो वो क्या होगा, बॉडी फिट होगी और वो सही से यूटिलाइजेशन हो रहा होगा। तो जब बॉडी फिट होती है और सारे बॉडी अपना परफेक्ट जो अपना काम होता है, एक्सपेक्टेड फंक्शंस होते हैं, उसको परफॉर्म करते हैं, तो उसी को क्या कहते हैं, स्वस्थ होना। आप कहते हैं ना कि मैं स्वस्थ हूँ, फिट हूँ, यानी कि मैं सारे काम कर सकता हूँ, जो मेरी बॉडी पार्ट्स हैं वो सारे अपना परफॉर्म कर सकते हैं अपनी एक्टिविटी, तो मैं कहता हूँ हेल्दी, I am healthy, स्वस्थ, यही होता है स्वस्थ। तो स्वस्थ को अगर आपको डिफाइन करना है तो आप कैसे डिफाइन करेंगे, स्वस्थ मीन्स कि is the condition of the body where every part of the body is performing its expected function, यानी कि स्वस्थ होना एक ऐसी कंडीशन है जहां पे जो बॉडी के सभी पार्ट्स होते हैं वो अपना एक्सपेक्टेड फंक्शन परफॉर्म करते हैं, यानी कि जो हाथ का काम है वो हाथ परफॉर्म कर रहा है, जो आपके आईज के काम है वो आईज परफॉर्म कर रही है, ईयर का काम ईयर परफॉर्म कर रहा है, यानी कि आपके सारे बॉडी पार्ट्स एकदम वेल फंक्शनिंग है, कोई भी कहीं पे भी कोई डिफेक्ट नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। And there is harmony within the body, और सारे जो बॉडी पार्ट्स हैं उनके बीच में क्या है, हार्मोनी है, सब एक दूसरे का इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर रहे हैं। और it is fit for use by the self, और वो जो बॉडी पार्ट्स हैं वो आई यानी सेल्फ के द्वारा यूज करने के लिए फिट है। तो यही कंडीशन क्या कहलाती है, स्वस्थ होना यानी हेल्दी होना। तो स्वस्थ इज द कंडीशन या health is the condition of the body where every part of the body is performing its expected function and there is harmony within the body and it is fit for use by the self. तो अगर आपको स्वस्थ यानी हेल्थ को डिफाइन करना है तो आप इस तरीके से उसको डिफाइन करेंगे। तो देखिए संयम क्या हो गया, यानी कि responsibility to protect, to nurture, to right utilise the body. And जब आप संयम से सेल्फ रेगुलेशन होता है आई के अंदर तो बॉडी क्या होगी, फिट होगी। बॉडी फिट है, बॉडी अपने एक्सपेक्टेड फंक्शंस को परफॉर्म कर रही है, बॉडी के पार्ट्स में हार्मोनी है, और जो आई है वो बॉडी पार्ट्स को यूज़ कर सकता है, तो इसको क्या कहते हैं, स्वस्थ होना, हेल्दी होना। लेकिन आज के टाइम पे कंडीशन क्या हो गई है, आज के टाइम पे कंडीशन ये हो गई है कि हम जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी बॉडी की तरफ शो ही नहीं करते, लैक ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी हमारे बॉडी की तरफ। हम जो मन का पा रहे हैं वही खा रहे हैं, हम जब मन कर रहा है तब सो रहे हैं, तब जग रहे हैं, कोई प्रॉपर टाइमिंग नहीं है, हम जंक फूड खाए जा रहे हैं, हम इग्नोर कर रहे हैं बॉडी की कंडीशंस को कि हमारी बॉडी किस तरीके से हमारी बॉडी को नुकसान पहुंच रहा है। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी कहीं ना कहीं हमें अंदर लानी होगी। Tendency of medication to suppress the ailment, यानी कि हमें अचानक से कोई हेडेक हुआ या फिर थोड़ा सा भी प्रॉब्लम होता है तो हम क्या करते हैं, तुरंत मेडिकल मेडिकल स्टोर पर चले जाते हैं, दवाई खा लेते हैं और हमारा जो पेन है उसको हम डिप्रेस करते सप्रेस कर देते हैं, हम उसको दबा देते हैं। एक्चुअली में जो भी हमारे अंदर डिसऑर्डर्स आ रहे होते हैं वो कहीं ना कहीं हमें कुछ इंडिकेट कर रहे होते हैं कि आपके अंदर ये प्रॉब्लम होने वाली है, लेकिन हम क्या करते हैं, दवाई खा के उसको सप्रेस कर देते हैं, जिसके वो जो सिग्नल्स होते हैं वो हम दबा देते हैं। तो इससे हमें एक्चुअल रीज़न पता ही नहीं चलता कि हमने क्या गलती की है, क्यों ये हेडेक हुआ, क्यों ये बुखार आया। कहीं ना कहीं किसी न किसी रीज़न को शो कर रहा होता है, लेकिन हम क्या करते हैं, दवाई खा के उसको दबा देते हैं। इसी तरीके से जो तीसरा है कि आजकल हम क्या हो गया है, हम अपने एयर को, हमारी बॉडी को ऑक्सीजन चाहिए होता है, लेकिन हमने एयर को पॉल्यूटेड कर रखा हुआ है, वाटर को पॉल्यूटेड कर रखा है, फूड को पॉल्यूटेड हो गया। आज हर चीज़ें अल्टरेटेड अल्टर्ड जो है हम फूड पा रहे हैं, चाहे वो फ्रूट्स हो चाहे वेजिटेबल हो, आप कहीं ना कहीं देखें आप सब जगह मिलावट है। तो ये क्या हो रहा है, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हमारी ही बॉडी को नुकसान पहुंचा रही हैं। तो अब इसके लिए क्या करना है, हम कैसे जो है अपनी बॉडी को स्वस्थ रख सकते हैं, तो उसके लिए हम क्या प्रोग्राम होना चाहिए हमारा। तो हम नेक्स्ट टॉपिक वही है, there is need to take care of the body. और हम अपना जो बॉडी का केयर कैसे कर सकते हैं उसके लिए प्रोग्राम है। तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। पहला है Nurturing the Body, यानी कि हमें सही पोषण देना है बॉडी को, हमें प्रॉपर फूड देना है, प्रॉपर एयर देना है, फ्रेश एयर देना है, वाटर देना है, एक्सेट्रा। तो आजकल क्या हो गया कि वाटर अगर आपके यहाँ गंदा है तो आप फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं, आरओ का यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से प्रॉपर जो है खेतों से जो सब्जियाँ आ रही हैं, हरी सब्जियाँ आ रही हैं, उनको खाइए। वहीं पे जो प्रॉपर एयर, आपसे कहा जाता है कि सुबह सुबह उठ कर जाओ, वॉक पे जाइए, क्यों? क्योंकि सुबह जो एयर होता है वो फ्रेश होता है, पॉल्यूटेड नहीं होता है। तो ये नर्चरिंग ऑफ द बॉडी, आपको अपनी बॉडी को नर्चर करने के लिए ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। आपको जंक फूड को अवॉइड करना पड़ेगा, नहीं तो आपकी बॉडी को ही नुकसान पहुंचेगा और क्या होगा फिर अल्टीमेटली डिसहारमोनी होगा और कहीं ना कहीं आप हैप्पी नहीं रह पाएंगे, क्योंकि आपकी बॉडी में अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो आप हैप्पीनेस नहीं मिल पाएगी आपको हैप्पीनेस, और आप कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होंगे। और दूसरा है protection of the body, यानी संरक्षण। आपको अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट भी करना है, उसके लिए आपको जो है प्रॉपर अपकीप अपने जो है प्रॉपर टाइम पे अपने उठना है, प्रॉपर पोस्चर में बैठना है, जो वर्क करने का टाइम है उस टाइम पे वर्क करना है, ना ज़्यादा वर्क करना है और ना ही ज़्यादा रेस्ट भी करना है। हाइजीनिक कंडीशंस, साफ सफाई आपको अपनी बॉडी का रखना है। इसी तरीके से फिजिकल लेबर, आपको जो है ये नहीं कि दिन भर बैठे हो, अपनी बॉडी को बचा के रखना है, प्रोटेक्ट करना है, तो दिन भर बैठे हो तो बैठे भी नहीं रहना है, आपको प्रॉपर टाइम पे लेबर भी करना है, प्रॉपर एक्सरसाइज भी करना है, और आपको आ, जो आसन प्राणायाम होता है वो भी सारी चीज़ें अपनी बॉडी को हेल्थी रखने के लिए रख करनी पड़ेंगी। और साथ ही साथ औषधि और चिकित्सा, यानी कि जब जरूरत पड़े अपनी बॉडी को औषधि यानी कि मेडिटेशन मेडिकेशन भी आपको अपनी बॉडी के लिए करनी होगी। That is right utilisation of body तीसरा पॉइंट है, सदुपयोग। आपको अपनी बॉडी का राइट यूटिलाइजेशन करना होगा और जब भी जरूरत पड़े तो आपको एक्सटर्नल इंस्ट्रूमेंट्स का, इक्विपमेंट्स का अपनी बॉडी के लिए यूज़ करना चाहिए। अब सपोज करिए कि आपको लॉन्ग रन लॉन्ग रूट पे ट्रैवल करना है, तो अब वहाँ पे आपको अपनी बॉडी को इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करना पड़ेगा, यानी कि कार, व्हीकल, ट्रेन, बस या फिर एरोप्लेन, कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों का यूज़ करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप जो है इन सब का यूज़ ही नहीं करेंगे, वो पैदल चल देंगे, नहीं। आपको जब भी अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट करना है तो आपको राइट यूटिलाइज करना है। थोड़े किलोमीटर चलना है, मतलब कि सौ मीटर, दो सौ मीटर, पाँच सौ मीटर चलना है, एक किलोमीटर चलना है, तीन मीटर, तो आप पैदल जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको दस, बीस, पंद्रह, पच्चीस किलोमीटर चलना है तो वहाँ पर आपको किसी इंस्ट्रूमेंट इक्विपमेंट का यानी कि कार, व्हीकल का यूज़ करना चाहिए। तो राइट यूटिलाइजेशन, तो ये तीन तरीके हैं जिसका यूज़ करके आप अपनी बॉडी को फिट कर सकते हैं संयम में स्वस्थ रख सकते हैं। Nurturing the body, protection of the body, right utilisation of the body. तो नर्चरिंग का मतलब क्या हो गया, is done through proper food, air, water, यानी कि जब आप सही से आहार लेते हैं तो वो आपका बॉडी क्या होगा, नर्चर होगा। तो नर्चरिंग में भी तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है, इंजेशन, डाइजेशन और एक्सक्रीशन। इंजेशन यानी कि जो भी आप खा रहे हैं उसको अच्छे से च्यू करके खाइए, इंजेशन, क्योंकि इंजेशन जो है आप जैसा च्यू करेंगे उसी के ऊपर आपका डाइजेशन डिपेंड करेगा। डाइजेशन यानी कि आपका जो खाना है, जो आप खा रहे हो वो कितने आसानी से आपका डाइजेस्ट हो जा रहा है। जब भूख लग रही है तभी खाइए, क्योंकि तब डाइजेशन अच्छे से होगा। आप कंटिन्यूस खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं तो डाइजेशन नहीं हो पाएगा, तो कहीं ना कहीं आपको ही प्रॉब्लम होने वाली है, ओबेसिटी हो जाएगी, आपको लगेगा पेट बहुत भारी भारी सा हो गया है। तो ये सारी चीज़ें। और फिर लास्ट में एक्सक्रीशन, यानी कि जो अननेसेसरी चीज़ें हैं बॉडी से, वो आपका जो है बॉडी से बाहर आनी चाहिए, यानी कि आपको वॉशरूम टाइमली जाना है। ये नहीं कि आप जो है वर्क प्रेशर है तो आप वॉशरूम को कंट्रोल करके बैठे हैं कि नहीं बाद में जाएंगे, नहीं, आपको शर्माना नहीं है, ये नेचुरल होता है, नेचुरल कॉल होती है और आपको जो है एक्सक्रीशन राइट टाइम पे ही करना है, उसको नहीं करना। तो ये इंजेशन, डाइजेशन, एक्सक्रीशन, ये तीनों पार्ट किस चीज़ के, नर्चरिंग दी बॉडी, बॉडी को नर्चर करने के लिए सही से खाना खाइए, सही से उसको डाइजेस्ट करिए और सही से उसको एक्सक्रीट करिए, तो नर्चरिंग ऑफ द बॉडी. इसी तरीके से जो दूसरा है प्रोटेक्शन ऑफ द बॉडी. आप प्रोटेक्शन कैसे कर सकते हैं, proper upkeep of the body, जैसा कि हमने बताया आहार विहार, यानी कि आपको जो हाइजीनिक कंडीशंस अपनी बॉडी के लिए रखनी होंगी, प्रॉपर टाइम पे आपको जो है खाना होना चाहिए, पोस्चर आपका सही होना चाहिए, प्रॉपर टाइम पे आप जो है रेस्ट ले रहे हैं, प्रॉपर टाइम पे आप वर्क कर रहे हैं, तो प्रॉपर अपकीप ऑफ द बॉडी होना चाहिए। इसी तरीके से फिजिकल लेबर एंड एक्सरसाइज, यानी कि आपको श्रम भी करना है और व्यायाम भी करना है। ये नहीं कि खाली दिन भर बैठे हुए हैं बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए, नहीं, आपकी बॉडी को श्रम भी चाहिए, फिजिकल एक्सरसाइज भी चाहिए और व्यायाम भी चाहिए। इसी तरीके से आसन और प्राणायाम भी आपको जो है करना है, जिससे कि आपकी बॉडी जो है वेल डिज़ाइंड होती है और ये आपकी बॉडी को हेल्थी रखने में और एक सिनर्जी क्रिएट करने में बॉडी और सेल्फ के बीच में हेल्प करती है। तो आसन प्राणायाम भी आपको करना है। और फिर लास्ट है ट्रीटमेंट ऑफ द बॉडी, यानी कि औषधि और चिकित्सा। जब भी आपको हर्ट हो, कोई चोट लग जाए, फिर कोई डिसऑर्डर होती है, फिर मिसयूज़ होता है आपकी बॉडी का इन्वायरमेंट की वजह से, तो फिर आपको जो है प्रॉपर औषधीय चिकित्सा भी करवानी चाहिए। यानी कि बुखार हो गया है तो आपने सोचा कि ये तो नेचुरल होगा, एक दो दिन वेट करते हैं, तो एक दो दिन वेट करिए, तीन दिन वेट करिए, लेकिन अगर ज़्यादा दिन बुखार हो गया तो फिर आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए अगर वो ऑटोमेटिक ठीक नहीं हो रहा है, क्योंकि हमारी बॉडी के एक नेचुरल है कि वो हील अपने आप करती है। अगर हील में टाइम हो रहा है कि तुरंत हील नहीं हो रहा है, फिर हील होने में टाइम लग रहा है, हील नहीं हो पा रहा है, तो उस केस में आपको फिर औषधि और चिकित्सा यानी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो ये प्रोटेक्शन है ऑफ द बॉडी. ये नहीं कि आप चोट लग गई है बैठे पड़े, नहीं, आपको उसको प्रोटेक्ट करना है, आपकी बॉडी, आपको उसको ध्यान देना है कि ऑटोमेटिक हील हो रहा है कि नहीं हो रहा है, या फिर आपको डॉक्टर के पास जाना है। और जो तीसरा प्रोग्राम है वो है right utilisation of the body, यानी सदुपयोग, यानी I using instrument equipment to help the body, यानी कि जब आप इक्विपमेंट और इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ करते हैं बॉडी को हेल्प करने के लिए तो उसको कहते हैं right utilisation of the body. लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि आप जो है आपको एक कदम भी चलना है तो आप बाइक उठा लिए, आपको दो कदम चलना है तो आपने कार उठा लिया, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। आपको सही तरीके से, आपको अगर थोड़े दूर पैदल जाना है तो आप पैदल जाइए, क्योंकि बॉडी को एक्सरसाइज भी चाहिए। लेकिन अब आपको लॉन्ग रूट पे जाना है तो फिर वहाँ पे आपको जो है कार का इक्विपमेंट का यूज़ करना चाहिए। हैवी सामान उठाना है तो ये नहीं कि आपने बॉडी पे उठा लिया, हैवी सामान उठाना है तो आप जो है मशीन का यूज़ करिए, किसी मशीन का यूज़ करके ही उसको उठाइए। लेकिन अगर कोई हल्का फुल्का तो आप उसको हाथों से भी उठा सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको जो है राइट यूटिलाइज करना होगा अपनी बॉडी को। इसी तरीके से there is need for the correct appraisal of our physical need. तो बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए, बॉडी को सेल्फ रेगुलेट करने के लिए एक हमारी नीड्स के बारे में हमको समझना होगा कि जो हमारी फिजिकल नीड्स हैं, क्योंकि बॉडी को क्या चाहिए, फिजिकल चीज़ें चाहिए, तो जो फिजिकल नीड्स है उसका करेक्ट अप्रेजल करना होगा। अब सपोज करिए नर्चर करने के लिए हमें फूड चाहिए, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप खाना खिलाए जा रहे हो, खाए जा रहे हो, खाए जा रहे हो, क्यों? क्योंकि भैया हमें अपनी बॉडी को मजबूत करना है, ऐसा नहीं। आपको प्रॉपर टाइमिंग पे प्रॉपर फूड जो है लेना होगा। तो फूड क्या है, वो लिमिटेड है, यानी बॉडी को लिमिटेड अमाउंट में फूड चाहिए, लेकिन चाहिए लेकिन लिमिटेड अमाउंट में। सुबह नाश्ता कर लिया, दोपहर में आपने लंच कर लिया और शाम को डिनर कर लिया। तो इस तरीके से आपको जो है टाइमली आपको फूड देना है, ये नहीं कि कंटिन्यूअसली आपको देते जाना, तो ये लिमिटेड है। इसी तरीके से प्रोटेक्ट को, बॉडी को प्रोटेक्ट करना है तो आप उसको कपड़े पहन ले रहे हो, शेल्टर दे रहे हो, लेकिन वो भी क्या है, लिमिटेड है। ये नहीं कि आप जो है गर्मी के मौसम में ढेर सारे कपड़े पहन के चले ऐसा नहीं होगा। उसी तरीके से ठंडियों में भी ढेर सारा कपड़ा रख लिया तो आपकी बॉडी अनकंफर्टेबल होगी। तो आपको प्रॉपर तरीके से और एक लिमिटेड तरीके से जो है आपको अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट करना है। और तीसरा है इंस्ट्रूमेंट या इक्विपमेंट, वो भी क्या है, लिमिटेड है। तो जैसा कि हमने बताया कि आपको एक कदम भी जाना है तो आप गाड़ी निकाल ले, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको प्रॉपर टाइमिंग पे कहाँ पे कहाँ ज़्यादा दूर जा रहे हैं तो फिर आप इक्विपमेंट करिए, ज़्यादा हैवी सामान उठाना है तो आप इक्विपमेंट का यूज़ करिए। आप कंटिन्यूसली इक्विपमेंट का यूज़ किए जा रहे हैं तो वो गलत है। तो आपको जो है इस तरीके से अपनी बॉडी को राइट यूटिलाइज करना है। तो संयम और स्वास्थ्य यानी सेल्फ रेगुलेशन और स्वास्थ्य यानी कि Health. तो सेल्फ रेगुलेशन किसके अंदर होता है? आई के अंदर होता है, जो कि कॉन्शियस पार्ट होता है बॉडी का। और आई के अंदर फीलिंग होती है इस रिस्पॉन्सिबिलिटी की कि उसको अपनी बॉडी को नर्चर करना है, प्रोटेक्ट करना है और राइट यूटिलाइज करना है। और जब बॉडी फिट होती है, बॉडी के सारे पार्ट्स अपने एक्सपेक्टेड वर्क को परफॉर्म कर रहे होते हैं, फंक्शन को परफॉर्म कर रहे होते हैं और हारमोनी में होते हैं, और जो सेल्फ है वो बॉडी को यूज़ कर सकता है, तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं? Health कहते हैं या फिर स्वस्थ कहते हैं। और जो प्रोग्राम है कि अपनी बॉडी को कैसे आप नर्चर कर सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं, कैसे आप जो है अपनी बॉडी को टेक केयर कर सकते हैं, उसको स्वस्थ रख सकते हैं, तो उसके लिए तीन चीज़ें हैं: बॉडी को नर्चर करना, प्रोटेक्शन करना और राइट यूटिलाइजेशन करना बॉडी का। तो wish you all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thank you.